त्यौहार शुरू हो गए हैं और ऐसे में जब तक घर में कुछ नमकीन चटपटा हेल्दी ना बने तब तक तो मज़ा ही नहीं आता है। आज हम बना रहे दिवाली स्पेशल बहुत ही कम बजट में और बहुत ही ज़्यादा चटपटी और नमकीन और टेस्टी हेल्दी स्नैक्स। तो ये बहुत आसान है इसे बनाना और इस टाइम पर वैसे तो मार्केट में ये सारी चीज़ें मिल जाती है बट वो मिलावटी होती है तो उस पर ट्रस्ट नहीं कर सकते। तो इससे बेटर ये रहेगा कि आप बहुत ही कम खर्चे में घर पर ये स्नैक्स बनाकर रेडी करेंगे। तो आइए मेरे किचन में कुछ टिप्स के साथ स्नैक्स बनाना शुरू करते हैं।
Hey friend, this is Annu Rajpurohit and welcome back to my channel. अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबाएँ, ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको, और आप भी अपनी रेसिपी एकदम अमेजिंग तरीके से बना सकें।
मसाला पापड़ी बनाने के लिए हमें यहाँ पर चाहिए गेहूं का आटा। तो एक कटोरी हमने यहाँ पर गेहूं का आटा ले लिया है जिससे हम रोटी बनाते हैं, और छः छोटे चम्मच यहाँ पर सूजी ले ली है हमने। सूजी हम ऐड कर देंगे इसमें ताकि इससे जो हमारी पापड़ी है ना बहुत खस्ता बनेगी और तो उसमें बहुत करारा टेस्ट आएगा। तो सारी सूजी मैंने यहाँ पर ऐड कर दी है और इसे मिक्स कर दिया अच्छे से। अब यहाँ पर हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक छोटा चम्मच अजवाइन है, इसे हाथों से ऐसे मसल करके ऐड कर ले। अजवाइन से बहुत अच्छा टेस्ट आता है और डाइजेशन में हेल्प करता है। एक छोटा चम्मच जीरा लिया है, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर है, थोड़ा सा हल्दी पाउडर है जिस नॉर्मल सा, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। एक छोटा चम्मच नमक है और एक चम्मच कसूरी मेथी है। ये इजीली मार्केट में मिल जाती है, ज़रूर ऐड करें, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इन सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें यूज़ करेंगे चार छोटे चम्मच तेल। ये नॉर्मल तेल है, नॉर्मल टेम्परेचर पर एज ए मोइन यूज़ करना है इसमें। और इस तेल को अच्छे से मिक्स करना है, मतलब आटे के एक एक दाने में से अच्छे से ऐसे मसल मसल कर मिक्स करना है और पूरा तेल अच्छे से मिक्स हो जाए आटे में। ये देखिए कलर भी इसका चेंज हो गया है और ऐसे हाथ में लेकर आटे को इस तरह से मुट्ठी में लेंगे ना तो अच्छे से बाइंड हो रहा है, मतलब परफेक्ट मोइन है। तो अब इस आटे को गूँथ लेंगे नॉर्मल पानी से, जैसे हम रोटी बनाते हैं ना तो आटा लगाते हैं ना, वैसे ही आटा गूँथना है। और आटा आपको यहाँ पर थोड़ा सा टाइट गूँथना है, ये ध्यान में रखना है। आपको गीला आटा नहीं गूँथना है, नहीं तो फिर जो हमारी पापड़ी है ना वो बहुत चिपचिपी बनेगी और फिर हमें बनाने में दिक्कत तो फिर हमें यहाँ पर एकदम सख्त डो लगाकर रेडी करना है। ये देखिए, मैंने यहाँ पर एकदम टाइट डो लगा लिया है और अब इसे कुछ रेस्ट देंगे क्योंकि हमने यहाँ पर सूजी का यूज़ किया है तो सूजी थोड़ी फूलेगी। दस मिनट के लिए हम इसे सेट होने के लिए रख लेते हैं। दस मिनट बाद हम चेक करते हैं इसे। ये आटा जो है ना अच्छे से फूल गया है। इसे ढक्कन हटाकर देखते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी चमक आ रही है ना आटे पे। आटा हमारा सेट है। इसे एक बार हाथों से इस तरह मसल लेंगे और ताकि अच्छे से ये सेट हो जाए और अच्छे से थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। और इस तरह से इसे लंबा रोल करते हुए एक डो बना लेंगे और फिर इसे कुछ पीसेस में कट कर लेंगे इस तरह से, ताकि हमें बेलने में आसानी हो और इक्वल हम शेप में बेलें। तो एक डो हम हाथ में ले लेंगे और साइड वाले डो को ढक्कन लगाकर साइड में रख लेंगे। तो एक डो को इस तरह से हाथ में लेकर इसे थोड़ा रोल करेंगे और फिर इस पर थोड़ा ऑयल लगाएँगे और फिर इसे बेल लेंगे। जैसे रोटी बेलते हैं ना वैसे ही सेम। थोड़ा सा ऑयल लगा ले ताकि चिपचिपा ना हो। अब इसे हमें एक रोटी जैसे बेलना है, जैसे कि रोटी की थिकनेस होती है ना, वैसे ही हमें थिकनेस रखनी है, ना ज़्यादा पतला और ना ज़्यादा मोटा। अगर आपने ज़्यादा पतला बेल लिया तो फिर ये पापड़ी जो है ना बहुत ही अलग तरीके की बन जाएगी, बहुत ज़्यादा कड़क बन जाएगी। और ज़्यादा अगर आपने मोटा बेल लिया तो पूरी बन जाएगी। तो आपको ध्यान में ये रखना है कि आपको रोटी जैसे बेलते हैं ना वैसे ही बेलना है, हल्के हाथों से। ये हमने यहाँ पर जो पापड़ी के लिए जो है ना आटा पूरा बेल लिया है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक मैगी वाला चम्मच लेंगे और इस तरह से इसमें ऐसे होल कर देंगे। इससे क्या होगा कि जो हमारी पापड़ी है ना वो फूलेगी नहीं, बहुत कम फूलेगी और एकदम खस्ता बनकर रेडी होगी। और अगर ऐसा नहीं करेंगे ना तो क्या होगा, एकदम पूरी जैसे फूल जाएगी। अब एक कटोरी लेनी है छोटी सी गोल शेप की, इस तरह से उसे ऐसे कट कर लेंगे। आप चाहे तो इसका शेप कोई भी दे सकते हैं, जैसे ट्रायंगल या फिर और भी कोई शेप देना चाहे तो दे सकते हैं, बट गोल वाला अच्छा लगता है। तो अब साइड के जो किनारे हैं ना ये, इन किनारों को हम निकाल लेंगे और इसे फिर से बेल लेंगे। मैं आपको पापड़ी की जो थिकनेस है वो दिखाती हूँ। ये देखिए, ये इतनी पतली है ना, इस तरह से आपको पतली रखनी है इतनी। इसको एक प्लेट में रख लेंगे हम और सारी जो पापड़ी है ना वो ऐसे ही बेल कर रेडी करेंगे। ये देखिए, बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं है, एकदम परफेक्ट पापड़ी बनी है। तो सारी जो पापड़ी है वो इसी तरह से दूसरी बार भी बेल लेंगी। बहुत आसान है बेलना इसे और आटा एकदम परफेक्ट लगा है हमारा। ये देखिए, एकदम सॉफ्ट सारी पापड़ी हमने यहाँ पर बेल ली है और ये पापड़ी बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं है। मतलब आपको आइडिया लग गया होगा कि आपको किस तरह का आटा लगाना है। तो पापड़ी हमारी रेडी है। हम यहाँ पर तेल गर्म होने के लिए रख लेते हैं।
तेल यहाँ पर थोड़ा सा आटा डाल के देख लेते हैं। तो जो तेल है ना वो थोड़ा मीडियम गर्म है, इस इस तरह का हमें तेल चाहिए। और ये पापड़ी हमारी सारी बनकर रेडी है, एक साथ हमने बनाकर रख लिए ताकि फ्राई करने में आसानी हो। तो अब क्या करेंगे, एक एक करके पापड़ी इसमें डाल देंगे। तेल हल्का मीडियम गर्म होना चाहिए। तेल अगर ज़्यादा गर्म हुआ तो पापड़ी आपकी जल जाएगी और खस्ता नहीं बनेगी और खाने में अच्छी नहीं बनेगी। तो तेल को थोड़ा मीडियम गर्म रखें और फ्लेम को एकदम लो कर दें। अब इसको दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर ऐसे ही पकाएँगे और फिर फ्लेम को थोड़ा हाई करेंगे। तो ऐसे ही पकने देते हैं। एक साइड से पक जाएगी, फिर इसको टच करेंगे। ये देखिए, एक साइड से ऑलमोस्ट पक गई है पापड़ी। अब इसे थोड़ा इसे पलट लेंगे। ये देखिए, थोड़ा कलर इसका एकदम वाइट वाइट हो गया, चेंज हो गया है। अब फ्लेम को हम थोड़ा मीडियम कर देते हैं ताकि ये पापड़ी अच्छे से पक जाए और जल्दी पक जाए। और कलर इसका हल्का सा चेंज होने लगा है, आप देख सकते हैं। इस पापड़ी को हमें पकाते हुए लगभग दो मिनट हो गए हैं। पहले हमने दो मिनट लो फ्लेम पर पकाया, फिर इसे हाई फ्लेम पर। और ये पापड़ी जो है ना हमारी बनकर रेडी है। इतना ही कलर चेंज करना है, इसे ज़्यादा नहीं करना है, नहीं तो ज़्यादा डार्क हो जाएगा और फिर टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो लगभग तीन मिनट हमने यहाँ पर पापड़ी को पकाया है और ये जो मसाला पापड़ी है ना वो बनकर रेडी है। तो इसको आ, निकाल लेते हैं और तेल इसे झटक लेंगे ताकि एक्स्ट्रा जो ऑयल है उसमें रह जाए। और ये देखिए एकदम परफेक्ट पापड़ी हमारी बनकर रेडी है। सारी पापड़ी हम इसी तरह से बना लेंगे। एक बार के लिए जितनी आ जाती है ना कढ़ाई में उतनी साथ में ऐड कर दीजिए। तो ये देखिए कितनी इजीली बन जाती है और कितनी कम खर्चे में बहुत ज़्यादा खस्ता और बहुत ज़्यादा टेस्टी हमारी जो पापड़ी है ना वो बनकर रेडी है। ये देखिए दूसरी बैच भी मैंने बना ली, ये तीसरी बैच बन रही है। मतलब तीन बार में सारी पापड़ी यहाँ पर बनकर रेडी हो गई है। ये देखिए पापड़ी बनाते समय आपको ध्यान रखना है कि आपको पहले मीडियम, पहले आपको लो फ्लेम पर पकाना है, फिर मीडियम फ्लेम पर। ये देखिए सारी पापड़ी हमने यहाँ पर बनाकर रेडी कर ली है। कितनी खस्ता और कितना अच्छा कलर आया है इसका, और गेहूँ के आटे से बनी है। आप खाएंगे ना, आप यकीन माने आपको पता भी नहीं चलेगा कि गेहूँ के आटे से बनी है और इतनी टेस्टी बनी है। ये देखिए मैंने आपको तोड़ के दिखाई ना कितनी खस्ता है। आपको और दिखाऊंगी, ये देखिए कितनी कर, क्रंची लग रही है ना, बहुत ज़्यादा क्रंची है। उसका टेस्ट तो बहुत ही लाजवाब है। तो इन त्यौहार पर आप इस तरह से घर पर मसाला पापड़ी बनाइए और इन्जॉय करिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।